हर हर महादेव, देवों के देव महादेव जी के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। माता गौरा पार्वती के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। गणपति ललनवा के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। सब गुरु भाई बहनों के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। माता पिता के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। गुरु भाई बहन, मैं एक कथा सुनाने जा रही हूँ, इस कथा को पूरा सुनिए और रहस्य जानिए, आधी नहीं। आधी सुनने में शिव गुरु का अपमान होती है और पूरा सुनने में ज्ञान होती है, इसलिए कथा को पूरा सुनिए और रहस्य जानिए। हर हर महादेव, घर घर महादेव। गुरु भाई बहना, एक राजा थे, एक राजा थे और एक रानी थी। तो वो राजा साहब का एक ही लड़का था, एक ही लड़का था। वो जो लड़का था वो बड़ा हो गया। जब बड़ा हो गया तो राजा साहब उसको शादी कर दिए। और जब शादी किए तो जो बहू थी वो बहुत सुंदर थी, उसका चांद की तरह सूरत था, बहू का चांद की तरह सूरत था। वो देखने में उसका सूरत लगता था कि एक चांद है, इतना सुंदर थी वो जो रानी थी। बेटे का जो शादी किए तो जो बहू आई उसका बहुत सुंदर चेहरा था, बहुत सुंदर थी, जिसे पूरा विश्व सुंदरी कहते हैं या इंद्र का परी कहते हैं, उसी तरह वो रानी बहुत सुंदर थी, बहुत सुंदर थी। तो आई आई तो घर में अपना ससुराल में रहने लगी। ससुराल में रहने लगी तो साल दो साल हो गया, बीत गया, तो वो माँ बनने वाली थी। और वो जो रानी थी वो किसी से नहीं बताई कि हाँ हम माँ बनने वाले हैं, नहीं अपने सास से, नहीं अपने ससुर से, नहीं अपने पति से, किसी से भी अपना बारे में नहीं बताए कि हम माँ बनने वाले हैं। जब वो बाल झाड़ रही थी मचिया पर बैठ के, तो उसका सास का नज़र पड़ गया। और जब सास का नज़र पड़ गया तो सा उसका जो बाल था बहुत बड़ा बड़ा था और नीचे मचिया से नीचे भी उसका बाल लोर रहा था और देखने में पूरा दुर्गा के रूप था। सास देखी तो सोच रही है सास कि अरे वो सौतेली सास थी, अरे ये तो हमसे भी सुंदर है, मचिया पर बैठ के बाल झाड़ रही है, यदि ये ऐसे ही रही तो मेरा पूरा राजपाट ले लेगी, इसके सामने तो मेरा कोई वैल्यू ही नहीं रहेगा, क्या करें, इसको मरवा देंगे किसी कारण से ना कैसी किसी कारण करके और मरवा देंगे। वो जो सास थी वो क्या किया कि जाके पलंग पे सो गई। पलंग पे सो गई, तर पे तर में पूरा खपड़ा खुपड़ी ले ली और जाके बिस्तर के तर के करके और सो गई। और जब उसको बेटे आए तो माँ माँ कह के आवाज़ देने लगे, माँ माँ किधर गई, माँ किधर गई। तो उसकी पत्नी बोली, आपका माँ पता नहीं किसी कारण सोए हुए हैं, जाकर देख लीजिए। बेटा गए देखने अपने माँ को, तो माँ कह रही है, चिल्ला रही कि आज मेरा जान ही नहीं बचेगा। बोला माँ क्या हुआ? बोला कि बेटा आज यदि कुछ ऐसा है कि जो तू ला को दे देगा तो मेरा जान बच जाएगा, और नहीं तो मेरा जान आज ख़त्म हो जाएगा, निकल जाएगा। कुछ गुरु पुरोहित ने आए थे दरवाजे पर और जब उसको समस्या सुनाए तो वो ऐसा बताए हैं, क्या तू कर पाओगे? बेटा बोला हाँ माँ हम कर देंगे, एक बार बोल के देखो, मांग के देखो माँ, हम देंगे। बोला बेटा तू अपना पत्नी के कलेजा मुझे ला कर दे दो, अपना पत्नी के जो कलेजा दे देगा तो उसके उस कलेजे पे हम चढ़ के नहाएंगे तो मेरा पूरा बीमारी ठीक हो जाएगा, और उसके बाद उस कलेजे को भूंज के हम खा जाएंगे, तब हम कंचन हो जाएंगे। जब ऐसे बोली तो बेचारा उसका जो पति था बेटा बोला कि हाँ माँ, ये क्या, मेरा पत्नी क्या, तू तो मेरा जान भी मांगेगी तो हम दे देंगे। माँ एक बार बोल के देखो, कह के देखो, हम दे देंगे माँ अपना जान। बोला नहीं बेटा, तुम्हारा पत्नी का जान चाहिए, कलेजा चाहिए, हम उसे मारने को लिए नहीं कर रहे हैं बेटा, सिर्फ अपना पत्नी का कलेजा ला के दे दो। बोला ठीक है माँ। वो जाके पत्नी के बोला कि अरे आप क्या कर रही हो? उनका पत्नी बोली हम तो खाना बना रहे हैं। तो आपका भाई का शादी है, कल चलना होगा अपना मैके। बोले तो मेरे घर से नहीं नौआ आया है, नहीं ब्राह्मण आया है, नहीं मेरे भैया आए हैं, नहीं मेरे पिताजी आए हैं, तो मेरे घर शादी कैसा? बोले कि आप नहीं जानते हैं, आपका पिताजी आए थे लियावन में और हम वहीं से लौटा दिए अपना काम पर से ही, इसलिए आपको हम पहुंचा देंगे। बोले ठीक है चलेंगे, कल के चलेंगे। ये राजा जो था क्या किया कि सोने मुठी छुरी रख लिया अपना झोला थैली में करके, और रानी को जब सवेरे होके रानी तैयारी करने लगी नैहर का, सोलह श्रृंगार करने लगी, तो राजा झरझर रोने लगा। तो ये रानी कहती है, हम जे जाइए राजा अपन नैहरवा जी, अपन नैहरवा, अरे तोहरे काए नैना जजले मोरे राजा जी। हाथ जाबे तो ही जयवा धानी अपनो नैहरवा जी, अपनो नैहरवा। अरे असगर हम कैसे रहबै मोर धानी जी। ये जो पति है वो कहा कि हम अकेले कैसे रहेंगे, इसीलिए आंसू गिर रहा है। जब बेचारी साड़ी पहनने लगी तैयार होने को लिए, तो एक फिर राजा रोने लगा देख के, पूरा बत्तीस गहना पहनने लगी तो फिर राजा रोने लगा। तो फिर बोला रा, ए, इसका रानी बोली, हम जे पिनियै प्रभु लहरा पटोरावा जी, लहरा पटोरावा, अरे तोरे कैसे नए ना झझले मोरे प्रभु जी, अरे तोरे काहे नए ना झझले मोर प्रभु जी। तो जे जाधानी अपन नाई हरवा अजी अपन नाई हरवा, रूप देखी नए ना झझले मोर धनी जी। राजा बोला आप सच धज रहे हो और आपका रूप देखकर मेरा नैना झझा रहा है कि जब से आए हैं, जब से एक जगह रह रहे हैं, अब ऐसे अकेला रहना पड़ेगा कुछ दिन के लिए। रानी बोली पतिदेव जी कुछ ही दिन का तो बात है, मैके जाएंगे जल्दी से लौट के आ जाएंगे। वहाँ से रानी का डोली और राजा अपना घोड़ा से लेकर चल दिए। चलते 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 बीजू वन जंगल में लेकर चले गए अपना पत्नी के। रानी कहती है राजा साहब मेरा मैके इधर नहीं है, आप इधर कैसे लाए हैं? राजा बोले रानी आपका मैके इधर ही है, आप यहीं रुक जाइए, अब घो अब दूसरा डोली आपको पिताजी भेजेंगे, उस डोली से आपको ले जाएंगे हम। पूरा जो कहार था वो डोली था लौटा दिए और रानी को बीजू वन जंगल में उतार लिए। बीजू वन जंगल में उतार लिए और अपना जांग दे दिए रानी को सोने को लिए कि आइए आपको थोड़ा सा धूप से, धूप है ज़्यादा तो विश्राम कर लीजिए, उसके बाद आपको हम मैके पहुंचा देंगे। <clears throat> जो राजा की पत्नी थी वो अपने पति के जांग पर सो गई। जब पति के जांग पर सो गई तो उसको बाल सोहराने लगे, राजा माथा सोहराने लगे, सर सोहराने लगे, तो उसका नींद आ गया। उसका नींद आ गया रानी को। तो राजा देख रहे हैं कि अब इसका नींद आ गया। क्या किए कि जो इनके पास सोने मुठी छुरी था, उस छुरी से रानी को कलेजे में मार दिए। कलेजे में मार दिए तो रानी तो छटपटा के इस दुनिया से चल गई। उसका पूरा पेट फाड़ दिए, कलेजा निकाल लिए। और जब पेट फाड़े तो देख रहे हैं कि एक सुंदर सा बच्चा उसका उदर में है। जब सुंदर सा बच्चा उदर में है तो ये बच्चा को निकाल कर और क्या किए कि कलेजा गले से लग, कल, कलेजा गमछी में बांध लिए और बच्चा को ले लिए गोद में। और जितना उसके पास गहना था रानी के सर पे, वो सारी गहना उतार के और एक झोले में रख लिए और कलेजे भी रख लिए, कलेजा भी रख लिए और बच्चा को भी ले लिए। और बच्चा को लेकर और कहने लगे, हम तो जानती धानी ओद्रे नंदे लालाबाजी, ओद्रे नंदे लालाबाजी, अरे बीजू बन जंगलवा नाही लैती मोरा धानी जी, अरे बीजू बन जंगलवा नाही लैती मोरा धानी जी, नहीं ओ मैं मरती धानी नैयर पहुँचाई जी, नैयर पहुँचाई थी। अरे खसिया काटिए कलेजा माई के दैती मोरा धानी जी। ये जो पति है वो रोने लगा और कह रहा है कि हम तो जन-, जानते कि आप मेरा बच्चे का माँ बनने वाले हैं, आपका उदर में मेरा बच्चा है, तो हम आपका जान नहीं लेते और आपका कलेजा नहीं निकालते और आपको हम मैके पहुंचा देते और खस्सी काट के उसका कलेजा हम दे लाते माँ को। लेकिन अब क्या करें, अब तो मेरे पास कोई उपाय नहीं है। वो क्या किया, वो राजा, दुष्ट राजा, दुष्ट पति कि अपने माँ के पास चल दिया और माँ के कलेजा हाथ में दे दिया, लो माँ कलेजा ले लो। माँ कलेजा ले ली और बोली, ये राजा बोला कि माँ कलेजा ले लो और कलेजा पर नहा के खा लो भूंज के, तुम तो स्वस्थ हो जाओगी, लेकिन ये जो सोलह श्रृंगार है और बत्तीस गहना है उसका सब कुछ ले लो और मेरा बच्चा का पोस दो। ये कहती है कि नहीं, हम नहीं लेंगे। जेही तेला बाबू नंदे लाला के लगाए वे, नंदे लाला के लगाए वे, ओई तेला झिंगुरा चटैवे मोरा बेटा जी। जेही दूधा बाबू नंदे लाला के पिलाए वे, नंदे लाला के पिलाए वे, ओही दूधा दुभी ढर वे मोरा बेटा जी। जेही गोदा बाबू नंदे लाला के खेलाए वे, नंदे लाला के खेलाए वे, ओही टाइम मारा मारा सोया मेरा बेटा जी। ये राजा जो था वो वहाँ से चल दिया उदास होकर, उदास होकर चल दिया और अपना ससुराल गया। अपना ससुराल गया, अपना सरहज के भी बोला, सरहज भी बच्चा पोसने को लिए नहीं कहा, सास भी नहीं बोली कि हम पोस देंगे बच्चा, और कोई भी उसका बच्चा पोसने को लिए तैयार नहीं हुए। जब कोई बच्चा उसको पोसने को लिए तैयार नहीं हुए तो राजा रो रो के और वहाँ से लौट रहा था ससुराल से। हाय हाय दाए वारे विधि है विधंतावे जी, विधि है विधंतावे, अरे सभे लोगवा बोलैये के बोलिया मोरा धानी जी, अरे सभे लोगवा बोलैये के बोलिया मोरा धानी जी, अरे कैसे पोसैते नंदा लाला मोरा धानी जी। अब अपना पत्नी को याद कर रहा है राजा, छाती पीट पीट के रो रहा है और कह रहा है कि अब हम क्या करें, मेरा बच्चा कैसे पोसाएगा। चलते चलते एक बहुत बड़ा गुल्लर का पेड़ था, गुल्लर का पेड़ था। वो गुल्लर बोला, राजा तू क्यों रो रहा है, क्या हुआ? ये अपना बात कह सुनाया गुल्लर से। जब अपना दुख दर्द कह सुनाया गुल्लर से तो गुल्लर माता बोली, अरे ऐसा करो राजा, जितना गहना है मेरा डाढ़ पात में पहना दो, डाढ़ पात में पहना दो और पहना के और क्या करो कि मेरा गुल्लर का फल है उस फल में अपना पुत्र को लटका दो। जब बारह वर्ष हो जाएगा तो पुत्र को मेरे पास से ले जाना और प्रतिदिन आकर देख लेना अपने पुत्र को।
बोला ठीक है। वो क्या किया कि राजा डाढ़ पात में पूरा गहना पहना दिया, सोलह सिंगार बत्तीस अबरन जो भी गहना जेवर था सब कुछ कर दिया गुलर को, और गुलर में बच्चा को लटका दिया और घर चला गया। घर चला गया। उसके बाद प्रतिदिन राजा आके देखता था। धीरे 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 समय व्यतीत होने पर बारह वर्ष बीत गया। जब बारह वर्ष बीत गया तो ये बच्चा पोसा पला के बड़ा हो गया और गुलर में से नीचे आ गया। राजा वहीं पर थे, हाथ पकड़ लिए अपना बेटा को और बोले कि तू मेरा बेटा है, चलो तुम्हारा माँ मर गई थी तो हम तुम्हें गुलर को दिए थे पोसने को लिए, चलो मेरे घर, चलो अपना घर बेटा। अपना घर लेकर राजा चला गया। और जब घर चला गया तो बोला अपने बेटा को कि देखो बेटा, सगरों खेलने कूदने जाना, लेकिन बीजू बन जंगल मत जाना खेलने, और घर में घर में ही माने खेलने को लिए लगा दिए। कोई बच्चे के साथ राजा साहब नहीं जाने देते थे कि नहीं तुम कहूँ नहीं जाए जाओ खेलने, किसी के साथ मत जाओ खेलने। लेकिन बच्चा कहाँ नादान होता है, बच्चा बहुत नादान होता है, कोई भी बच्चा बच्चा होता है तो बच्चन के साथ चल जाता था खेलने। तो बच्चन के साथ जब जाता था खेलने तो बच्चन के साथ जाते जाते बच्चन खेल रहा था गुल्ली डंडा। ये भी बोला कि हम भी खेलेंगे। खेलते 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 ये बीजू वन जंगल चला गया खेलने को लिए लड़का। जब बीजू वन जंगल चला गया खेलने को लिए तो ये लड़का जो गुल्ली डंडा से गुल्ली को मारा तो जो गुल्ली था वो गुल्ली पिगा गया कहाँ, माँ के चैती पर, जहाँ वो अपने पत्नी को राजा झांका था मिट्टी खोद के, वहीं पर चला गया उसको चैती पे। और वो रानी उठ के खड़ा हो गई, बैठ गई। वहाँ से रानी जी गई और जी के बैठ गई। बैठ गई तो ये देख रहा है लड़का कि अरे ये यहाँ पर मेरा गुल्ली बिगाया और यहाँ पर से एक नारी निकल गई। ये जो माँ थी वो अपने बच्चे को कलेजे में सटा ली, बोली कि तू मेरा बेटा है। बोले कि नहीं, तू तो भूत प्रेत हो, पता नहीं कौन हो, और कहती हो कि तू मेरा बेटा है, हम तुम्हारा बेटा कैसे हो सकते हैं, नहीं हम तुम्हारा बेटा नहीं हैं। बोले नहीं तू मेरा बेटा है, तुम्हारा माँ है घर पे? तो नहीं मेरा माँ घर पे नहीं है। वो अपना बेचारी बातें बोली कि नहीं बेटा तू घर ले चलो, हम तुम्हारे बेटा माँ हैं। वो क्या किया कि माँ को लगा दिया। और वो जो पत्नी का, उसको माँ का गले का चैन था, वो राजा अपना बेटा को पहना दिया था गले में, और उसमें उसको माँ का तस्वीर था। वो अपने माँ को दिखाई, माँ कि देखो गले में तुम्हारा जो तस्वीर चैन है उसमें एक तस्वीर है लॉकेट में, तो उसमें देखो मेरा चेहरा है। वो जब देखा तो लड़का पहचान गया कि हाँ ये सच में मेरी माँ है। बोला माँ, पिताजी तो बोले थे कि मर गई हो तुम, लेकिन तू इस बिसु बीजू जंगल में कैसे थी? वो बेचारी अपना दुख भरी बातें अपना बेटा से बताई। जब बेटा से बताई तो बेटा ने घर लेकर चला गया। घर लेकर चला गया और जाके अपने दादी से पूछा कि दादी मेरा माँ कहाँ है? वो क्या किया, बेटा अपना जांग फाड़ के और बच्चे को समा लिया। जांग फाड़ के बच्चे को समा लिया और समा के और गया घर। और माँ को समा लिया, बच्चा जांग में चीर के और माँ को छुपा लिया कि हे सत के जांग, मेरा जांग में यदि सत के मेरी माँ होगी तो मेरा माँ छुप जाएगी मेरा जांग में, और सबको हम दिखाएंगे, जब कहेंगे तो मेरा जांग फट जाएगा। तो जांग फट गया और माँ छुप गई, फिर से जांग जुट गया। और जब घर गया तो घर गया तो अपने माँ से बोला, दादी से बोला, दादी मेरा माँ कहाँ है? वो दादी बताई, हम नहीं जानते हैं तुम्हारा माँ को, तुम्हारा माँ मर गई है। बोला अच्छा ऐसा, तो हाँ। अपने पिता से भी पूछा, पिता उसको नहीं सच बताएं। माँ और पिता के, दादी और पिता के सामने, दोनों के सामने बोला, हे सत के जांग मेरा फट जाओ और मेरी माता को निकाल दो। उसको जो माँ थी उसका जांग से फट के निकल गई। वहाँ रानी खड़ी हो गई। जब रानी खड़ी हो गई तो वो जो दादी थी उसको, वो तो चिल्लाने लगी कि पता नहीं कौन भूत प्रेत है, कौन है। ये बोली नहीं कोई भूत प्रेत नहीं है, मेरी माँ है। राजा पूछे बेटा तुम्हारा माँ कहाँ मिली? पिताजी आप जहाँ मना किए थे वहीं मेरा माँ मिली, बीजू मन जंगल में से लाए हैं अपने माँ को। वो क्या किए कि अपने पत्नी को गले से लगाए और गले से लगाकर और बोले कि मुझसे बहुत बड़ा गलती हो गया, आपके पछतावे में हम दोबारा शादी नहीं किए, लेकिन जब आपका उदर में बच्चा था तो मेरा साथ कोई नहीं दिया था, मेरा सिर्फ एक गुल्लर का पौधा था वही साथ दिया और मेरा नंदलाल का पोसा, इसी का सहारे रानी साहब हम जी रहे हैं आपको यादों में। मैंने तो गलती किया था लेकिन गलती का पछतावा भी हम नहीं किए। रानी साहब मुझसे बहुत बड़ा गलती हो गया, अब ऐसा गलती नहीं होगा। अपने पति पत, पति जो थे पत्नी से माफ़ी मांगे और ये जो बच्चा था वो दादी को घर से निकाल दिया, दादी को घर से निकाल दिया, राज से निकाल दिया कि, और सबको बताया कि ये जो मेरे दादी थी वो मेरे माँ को प्राण निकालने को लिए, अपना कलेजा निकालने को लिए मेरे पिता को बोले। मेरे पिताजी मूर्ख थे कि अपने पत्नी को कलेजा चीर के और अपने माँ को दिए स्नान करने को लिए, कलेजा पर चढ़ के और भूंज के खाने को लिए। ये ढोंग रची थी मेरी माँ को मरवाने के लिए। इसीलिए हम इनका यही चाहते हैं कि इनका कोई ऐसा दंड और सज़ा नहीं देना चाहते, अपना राज से हम निकलवा देना चाहते हैं। वो राज से उन जो बूढ़ी थी राजा की माँ, उसको निकलना पड़ा, राज से छोड़कर जाना पड़ा और अपने माँ, बेटा और राजा तीनों अपना जीवन बिताने लगे और घर में रहने लगे खुशी खुशी। गुरु भाई बहना, मेरा वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। हर हर महादेव, घर घर महादेव।